Welcome to our channel Rathore sir online classes. आपका हमारे channel Rathore sir online classes पे बहुत बहुत स्वागत है। हम आपके सामने लेकर आए हैं high school English grammar and composition written by Wren and Martin का पार्ट एट लेकर आए हैं। इसमें हमारी जो noun सीरीज़ चल रही थी उसका ये वीडियो है, ये ये भी एट्थ वीडियो है। और पिछले वीडियो में हमने देखा था कि Abstract Noun से और हम Abstract Noun का निर्माण हम एडजेक्टिव से कैसे कर सकते हैं। यानी कि अगर कोई एडजेक्टिव है और उस एडजेक्टिव से हमें Abstract Noun बनाना हो तो हम किस प्रकार बना सकते हैं और किस प्रकार उसको हम सेंटेंसेस में यूज़ कर सकते हैं। तो पिछले वीडियो में हमने दस ऐसे एडजेक्टिव्स देखे थे और उन दस एडजेक्टिव से हमने Abstract Noun बनाए थे और उसको किस प्रकार हमने सेंटेंस में यूज़ किया था। अब उसी क्रम में हम आपके सामने उसका पार्ट टू लेकर आए हैं। आज हम कुछ और एडजेक्टिव्स देखेंगे जिसके द्वारा हम Abstract Noun बना सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले तो आपका हमारे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत करना चाहूँगा और मैं चाहूँगा कि अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, बेल का आइकन जरूर प्रेस कर लें ताकि हमारे वीडियो के आने वाले नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल सकें। तो चलिए शुरू करते हैं। आज मैं आपके सामने कुछ और एडजेक्टिव लेके आया हूँ। जैसे एक हमारा एडजेक्टिव होता है वाइड। वाइड का मतलब होता है चौड़ा, और जैसे वाइज, वाइज यानी बुद्धिमान, गुड यानी अच्छा, वैकेंट, वैकेंट का मतलब होता है रिक्त या खाली, स्वीट, स्वीट का अर्थ होता है मीठा, और ह्यूमन, ह्यूमन का मतलब अर्थ होता है मानव। यानी कि ये सारे के सारे जो एडजेक्टिव्स हैं, इन एडजेक्टिव्स के हम Abstract Noun बनाएंगे और उन Abstract Noun से हम सेंटेंस बनाना सीखेंगे। तो देखिए, सबसे पहले तो जो हमारा एडजेक्टिव है वाइड, वाइड से जो Abstract Noun बना वो हमारा बना विड्थ। विड्थ यानी वाइड का मतलब होता है चौड़ा और विड्थ का मतलब होता है चौड़ाई। नेक्स्ट जो हमारा एडजेक्टिव है वो है वाइज। तो वाइज से जब हमने Abstract Noun बनाया तो वो हमारा बना विजडम, यानी कि वाइज यानी बुद्धिमान और विजडम का मतलब होता है बुद्धिमानी। यानी, यानी कि इसमें देखिए हमने ई को हटाया और इसमें डी ओ एम लगा दिया तो ये जो हमारा वो Abstract Noun बुद्धिमानी या विजडम बन गया। नेक्स्ट है हमारा गुड। तो गुड एक अच्छा एडजेक्टिव है, इससे हमने इसमें N E double S ness लगाकर हमने एक Abstract Noun गुडनेस यानी अच्छाई का निर्माण किया, यानी गुड यानी अच्छा और गुडनेस यानी अच्छाई। नेक्स्ट जो हमारा एडजेक्टिव है वो है वैकेंट। तो वैकेंट को जब हमने Abstract Noun में चेंज किया तो वैकेंट का बन गया वैकेंसी। वैकेंसी का मतलब होता है रिक्ति या खाली पद। जब वैकेंट यानी रिक्त, यानी कि कोई भी पोस्ट अगर वैकेंट होती है तो वो उसको तो हम वो तो एक एडजेक्टिव है, और जब उसकी पूरी ओवरऑल निकाली जाती है तो वो एक वैकेंसी होती है, यानी रिक्तियाँ होती हैं। स्वीट, नेक्स्ट हमारा जो एडजेक्टिव था स्वीट मीठा, तो इससे हमारा जो Abstract Noun बनेगा वो बनेगा स्वीटनेस यानी मिठास।
और उसके बाद ह्यूमन, ह्यूमन के बाद हमारा इस ह्यूमन जो है उससे हमारा बन गया ह्यूमैनिटी। तो चलिए अब हम एक एक एडजेक्टिव को लेकर उसके वाक्य का निर्माण करते हैं। तो सबसे पहले तो हमने लिया है हमारे जो एडजेक्टिव है वाइड। वाइड का मतलब था चौड़ा, और वाइड का जो हमने Abstract Noun बनाया था वो बनाया था हमने विड्थ, विड्थ यानी चौड़ाई। तो इसका देखिए सेंटेंस देखिए कि this room is 15 feet wide, कि ये जो कमरा है ये 15 फीट चौड़ा है, यानी कि ये जो वाइड जो वर्ड यूज़ हुआ है वो हुआ है रूम के लिए, और रूम एक noun है, noun है और noun भी कौन सा है हमारा, कॉमन noun है। तो देखिए यहाँ पे जो वाइड जो वर्ड यूज़ हुआ है रूम के लिए, इसलिए ये वाइड जो है वो एक एडजेक्टिव है। अब देखिए इसको हम Abstract Noun के रूप में कैसे यूज़ करते हैं कि the width of this room is 15 feet, कि इस कमरे की जो चौड़ाई है वो 15 फीट है। तो यहाँ पे जो विड्थ जो शब्द आया है, यहाँ पे जो विड्थ जो शब्द आया है वो हमारा एक Abstract Noun के रूप में आया है, क्योंकि यहाँ पे एक सब्जेक्ट के रूप में वो काम कर रहा है। नेक्स्ट देखिए हमारा, नेक्स्ट हमारा जो एडजेक्टिव था वो था वाइज। वाइज का मतलब होता है बुद्धिमान, और इसी बुद्धिमान से जब हमने Abstract Noun बनाया तो वो हमारा बन गया विजडम। तो विजडम की स्पेलिंग होती है W I S D O M. तो इसमें देखिए ई को हटाकर डी ओ एम लगाने से हमने Abstract Noun विजडम का निर्माण किया, जिसका अर्थ होता है बुद्धिमानी। अब इस बुद्धिमानी को या विजडम को हम एक noun के रूप में, एक सब्जेक्ट के रूप में इस्तेमाल कर सकते हैं। वो कैसे देखिए कि देखिए इस सेंटेंस में हमारा जो नेक्स्ट सेंटेंस वो है Mohan is a wise man, Mohan एक बुद्धिमान व्यक्ति है। तो यानी यहाँ पे ये मैन कौन है, मैन जो है वो वाइज है, यानी कि मैन की क्या विशेषता है कि वो वाइज है। तो यहाँ पे जो वाइज जो वर्ड है वो एक एडजेक्टिव आया। इसी को जब हम Abstract Noun के रूप में यूज़ करते हैं तो देखिए मोहन्स विजडम, कि मोहन की जो विजडम है is famous in our village, वो हमारे विलेज में फेमस है। तो यहाँ पे जो विजडम है वो अपने आप में एक सब्जेक्ट के रूप में काम कर रही है। तो मोहन की जो विजडम है, तो ये ओवरऑल एक सब्जेक्ट के रूप में काम करने के कारण अब विजडम है, विजडम को आप फील कर सकते हैं, इसलिए एक Abstract Noun है। आगे देखिए नेक्स्ट हमारा एडजेक्टिव है गुड। गुड का मतलब होता है अच्छा, और अच्छे से जो हमारा Abstract Noun बनेगा वो बनेगा अच्छाई, यानी कि गुडनेस। तो जब हमने इसमें गुडनेस Abstract Noun, अब इसका सेंटेंस हम बनाते हैं, देखिए कि he is a good man, कि वह एक अच्छा आदमी है, यानी, यानी कि इस मैन की क्या विशेषता है कि वो गुड है, यानी कि गुड क्या है, एक एडजेक्टिव है। और जब हमने इसको एक Abstract Noun के में लिखा तो यहाँ पे देखिए गुडनेस जो है हम इसको एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट के रूप में यूज हो रहे हैं, क्योंकि गुडनेस अच्छाई एक गुण है। तो हम जैसा कि मैंने आपको पहले बताया था कि Abstract Noun में किसी भी व्यक्ति की क्वालिटी, किसी कोई फीलिंग और कोई स्टेट आती है। तो यहाँ पे एक गुडनेस है, एक अच्छाई, एक क्वालिटी है, इसलिए ये एक हमारी Abstract Noun है। नेक्स्ट देखिए नेक्स्ट एडजेक्टिव है हमारा वैकेंट। तो वैकेंट का जो Abstract Noun बना वो बना वैकेंसी। तो इसका सेंटेंस देखिए कि there is a post of clerk is vacant. अब यहाँ पे वैकेंट क्या है? वैकेंट एक पोस्ट है, तो पोस्ट क्या है? एक एक noun है। अब noun होने के कारण, पोस्ट एक noun होने के कारण जो वैकेंट है वो हमारा एडजेक्टिव हो गया। तो जब इसको, इसी को हमने Abstract Noun के रूप में लिखा तो देखिए कि our office has a vacancy for the post of clerk, यानी कि हमारे ऑफिस में, अब देखिए यहाँ पे जो वैकेंट जो वर्ड था उसी को हमने यहाँ पे Abstract Noun वैकेंसी के रूप में लिख दिया। तो नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट हमारा जो एडजेक्टिव वो है स्वीट। स्वीट का मतलब होता है मीठा। तो इसी से जो हमारा Abstract Noun बनेगा वो बनेगा स्वीटनेस। स्वीटनेस का मतलब होता है मिठास, यानी कि अब देखिए स्वीट में हमने एन ई डबल एस लगाया, तो स्वीट में जब हमने, हमने N E S double S लगाने से ये जो हमारा एडजेक्टिव स्वीट जो था वो Abstract Noun स्वीटनेस में कन्वर्ट हो गया। तो दोनों को हम सेंटेंस में यूज करेंगे कि this is a sweet mango, कि ये जो मैंगो है वो बहुत स्वीट है, यानी कि मैंगो की क्या विशेषता, वो स्वीट है। तो यहाँ पे स्वीट है वो एक एडजेक्टिव के रूप में आया है। और अब देखिए नेक्स्ट सेंटेंस में the mangoes of Ratnagiri are famous for sweetness, कि रत्नागिरी के जो आम है वो अपने मिठास के लिए, यहाँ पे जो अब देखिए यहाँ पे जो स्वीटनेस जो है वो अपने आप में एक कॉम्प्लीमेंट का काम कर रहा है, यानी कि वो एक Abstract Noun है। स्वीटनेस को हम क्या कर सकते हैं, महसूस कर सकते हैं, हम उसको देख नहीं सकते, उसको फील कर सकते हैं। एक फीलिंग होने के कारण ये एक हमारा Abstract Noun है। नेक्स्ट हमारा एडजेक्टिव ह्यूमन। ह्यूमन से हमारा जो Abstract Noun बना वो बना ह्यूमैनिटी। और इसी से देखिए हमारा जो सेंटेंस बना कि Ashok is a good human. यहाँ पे जो ह्यूमन है वो एडजेक्टिव के रूप में आ रहा है, वो किसके लिए आ रहा है, अशोक के, इसलिए अशोक के कारण होने के कारण वो एक एडजेक्टिव है। और we should show humanity towards needy people, हमें जरूरतमंद लोगों के प्रति मानवता दिखाई जा, दिखानी चाहिए। तो मानव से जो हमारा शब्द बना वो बना मानवता। अब आपको मैं कुछ आपके लिए कुछ होमवर्क लेके आया हूँ, आपके सामने मैं कुछ, मैंने कुछ एडजेक्टिव दिए हैं। आपको क्या करना है कि इन एडजेक्टिव्स को आपको और इनके आपको Abstract Noun बनाने हैं। तो देखिए पहला हमारा एडजेक्टिव है पुअर, तो आप, आप इनको नोट कर लीजिए और इसके जो सॉल्यूशंस हैं मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। तो इसके देखिए सबसे पहला हमारा एडजेक्टिव है पुअर, पुअर यानी गरीब, इससे आपको Abstract Noun बनाना है। फिर दूसरा है जस्ट, जस्ट का मतलब होता है न्यायप्रिय। थर्ड है वैन, वैन का मतलब होता है घमंड। और अगला है सैन, सैन यानी का स्थिर, और उससे अगला है इग्नोरेंट यानी अज्ञान। तो आपको इन सारे के सारे एडजेक्टिव से रिलेटेड आपको Abstract Noun का निर्माण करना है। तो थोड़ा दिमाग लगाइए, सोचिए और इसका Abstract Noun बनाइए। उसके कुछ सेंटेंस भी आप बना के देखिए कि आपको एडजेक्टिव से Abstract Noun बनाना आया नहीं। तो बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। अगर हो।